हेलो my dear friends, मैं विवेक कुमार आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड rsmssb ने पीटीआई भर्ती 2022, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन 16 जून 2022 को मांगे गए थे। साथियों मेरे, राजस्थान शारीरिक शिक्षा अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा जो कि 5546 पदों के लिए होने वाली है, यह भर्ती परीक्षा 25 सितंबर 2022 को आयोजित होगी। इसके संबंध में पहले ही rsmssb ने नोटिस जारी कर दिया है। साथियों मेरे, आज 15 सितंबर 2022 को rsmssb ने इस भर्ती परीक्षा से संबंधित दिशा निर्देश और साथ ही साथ Admit Card, प्रवेश पत्र से संबंधित दिशा निर्देश जारी किए हैं। साथियों मेरे, परीक्षा जो है वो शारीरिक शिक्षा अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा के नाम से होगी, यानी कि pti 2022, जिसका पेपर फर्स्ट, दो पेपर होंगे इसमें। पहला पेपर, पेपर फर्स्ट 25 सितंबर 2022 को सुबह 10 बजे से लेकर 12 बजे तक होगा। दूसरा पेपर भी 25 सितंबर 2022 को ही 2:30 बजे से लेकर 4:30 बजे तक होगा। दो दो घंटे के पेपर है जो कि 25 सितंबर 2022 को ही कंप्लीट हो जाएंगे। साथियों, इस भर्ती परीक्षा को लेकर आयोग ने, किसने, rsmssb ने, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने दिशा निर्देश जारी किए। साथियों, दिशा निर्देश Admit Card से संबंधित है और परीक्षा से संबंधित है। साथियों, दिशा निर्देश क्या है कि जो अभ्यर्थी है उनको सूचित किया जाता है कि आवेदक यह सुनिश्चित कर ले कि वह बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्तियों के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखते हैं। उक्त जो भर्ती परीक्षा है उसके लिए अभ्यर्थी प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट है W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in से दिनांक 16 सितंबर 2022 से यथाशीघ्र डाउनलोड कर लें। बोर्ड द्वारा प्रवेश पत्र आपको भेजा नहीं जाएगा, ना ही मेल किया जाएगा, आपको बोर्ड की वेबसाइट से ही डाउनलोड करना पड़ेगा। साथियों, परीक्षा केंद्रों पर नकल की रोकथाम के लिए प्रभावी उपाय किए गए हैं। तो परीक्षा में नकल कराने के नाम पर ठगी करने वाले गिरोह के किसी झांसे या बहकावे में नहीं आवे। अभ्यर्थी किसी भी प्रकार से नकल करने का प्रयास न करें। नकल करने के प्रयास में पकड़े जाने पर आपराधिक प्रकरण दर्ज होने के साथ आपकी परीक्षा निरस्त होगी और आगे आयोजित होने वाली बोर्ड की परीक्षाओं में भाग लेने पर भी आप पर रोक लगाई जा सकती है।
साथियों, मेरे रेल या बस की छत या पायदान पर बैठकर या खड़े होकर यात्रा नहीं करें। परीक्षा केंद्र पर एवं यात्रा के दौरान अनुशासन बनाए रखें, अन्यथा आपके विरुद्ध आपराधिक प्रकरण दर्ज होने पर आपकी परीक्षा निरस्तीकरण की कार्रवाई भी की जा सकती है। साथियों, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर निर्धारित परीक्षा समय के डेढ़ घंटे पूर्व अपनी उपस्थिति दे देवे, ताकि तलाशी के उपरांत आप समय पर परीक्षा कक्ष में नियत स्थान पर बैठ सकें। परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय के 30 मिनट पूर्व परीक्षा केंद्र का प्रवेश द्वार बंद कर दिया जाएगा एवं किसी भी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। यानी कि मॉर्निंग का पेपर 10 बजे से है तो आपको साढ़े नौ बजे तक ही प्रवेश मिलेगा, साढ़े नौ बजे के बाद कोई प्रवेश नहीं मिलेगा। और दोपहर का पेपर जो कि ढाई बजे से है, आपको दो बजे तक प्रवेश मिलेगा, उसके बाद कोई प्रवेश नहीं मिलेगा। साथियों, कोरोना कोविड उन्नीस वैश्विक महामारी के से बचाव के लिए सामाजिक दूरी से संबंधित जारी दिशा निर्देशों की आवश्यक रूप से पालना करें। परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थी को मास्क लगाकर आना अनिवार्य है। बिना मास्क के परीक्षार्थी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। परीक्षा केंद्र के प्रवेश द्वार पर कोविड उन्नीस के मद्देनजर अभ्यर्थियों के हैंड सैनिटाइजर या वॉश एवं तापमान माप की व्यवस्था की जा रही है, जिसमें अपेक्षित सहयोग करें। परीक्षा केंद्र पर आपको लेकर क्या क्या जाना है? साथियों, परीक्षा केंद्र पर अपना ई प्रवेश पत्र जो कि आपने डाउनलोड किया है वो, एक मूल फोटो युक्त पहचान पत्र जो कि मतदाता पहचान पत्र, Aadhaar card, passport, driving licence इत्यादि में से कोई एक हो, और एक फोटो ढाई सेंटीमीटर गुणा ढाई सेंटीमीटर का रंगीन फोटो होना चाहिए जो कि आपके ई प्रवेश पत्र पर चिपका हुआ हो। एक नीले रंग की स्याही का पारदर्शी बॉल पेन लेकर साथ में आए। तो आपको लेकर क्या क्या जाना है, एक तो अपना Admit Card जो आपने निकलवाया उस पर एक रंगीन फोटो चिपका कर, उसके अलावा आपको एक अपनी मूल आईडी यानी कि फोटोयुक्त मूल आईडी होनी चाहिए, पहचान पत्र के लिए लेकर जानी है आपकी आईडी। आईडी के साथ साथ आपको एक पेन लेकर जाना है, वो भी ब्लू कलर का, नीले रंग का स्याही का पारदर्शी बॉल पेन। परीक्षा केंद्र में फोटोयुक्त पहचान पत्र के आधार पर पहचान सुनिश्चित हो जाने पर तलाशी के उपरांत ही आपको प्रवेश दिया जाएगा। इस कार्य के लिए नियुक्त कर्मियों को आप संपूर्ण सहयोग करें। साथियों, इसके अलावा जो दिशा निर्देश है वो दिशा निर्देश क्या क्या है? दिशा निर्देश बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन दिशा निर्देश आप देखें कौन कौन से दिशा निर्देश हैं। दिशा निर्देश एक और है कि परीक्षा केंद्र में आपको किसी भी प्रकार की घड़ी पहनकर प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी, तो घड़ी पहनकर ना जाए। परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र के में अपने साथ नीले रंग का पारदर्शी बॉल पेन के अलावा किसी भी प्रकार का पेन, पानी की बोतल, पर्स, बैग, ज्योमेट्री या pencil box, plastic pouch, calculator, तख्ती, पैड, गत्ता, pen drive, rubber, log table, scanner, किताबें, नोटबुक, पर्चियाँ, whitener, mobile phone, Bluetooth, earphone, microphone एवं पेजर, अन्य किसी प्रकार का संचरण उपकरण, स्लाइड रूल, किसी भी प्रकार का हथियार आदि लेकर परीक्षा केंद्र पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा। केंद्र पर इनके सुरक्षित रखने की कोई व्यवस्था नहीं होने के कारण आप इन्हें केंद्र पर लेकर ही ना आवें।
ऐसे विशेष योग्यजन परीक्षार्थी जिन्हें बोर्ड के उक्त विज्ञापन के अनुसार परीक्षा के दौरान श्रुत लेखक दिए हैं, वे सक्षम चिकित्सा अधिकारी के चिकित्सा प्रमाण पत्र के साथ अपना आवेदन पत्र संबंधित केंद्र अधीक्षक को परीक्षा दिवस से तीन दिन पूर्व अवश्य प्रस्तुत कर देवे, अन्यथा श्रुत लेखक की सुविधा उपलब्ध कराना जाना संभव नहीं होगा। परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए परीक्षार्थी को निर्धारित ड्रेस कोड में आनी अनिवार्य है तथा कोविड नाइन्टीन के दृष्टिगत मास्क लगाकर आना भी अनिवार्य है। अन्य महत्वपूर्ण जानकारी जो भी है बोर्ड की वेबसाइट या विस्तृत विज्ञप्ति पर आप देख सकते हैं। ड्रेस कोड की पालना नहीं करने पर परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। ड्रेस कोड क्या क्या है साथियों मेरे? ड्रेस कोड जो पुरुष अभ्यर्थी है उनके लिए आधी आस्तीन के शर्ट या टी शर्ट, पैंट एवं हवाई चप्पल या स्लीपर पहनकर आएंगे। महिला अभ्यर्थी सलवार सूट या साड़ी, आधी आस्तीन का कुर्ता या ब्लाउज, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर एवं बालों में साधारण रबर बैंड लगा कर आएंगी। महिला अभ्यर्थी गले में, हाथ में कुछ ना पहनकर जावे, कान में, नाक में, क्योंकि फिर उनको खुलवा लिया जाता है। तो साथियों मेरे, आप परीक्षा केंद्र पर जाने से पूर्व एक बार दिशा निर्देश अवश्य पढ़ लें। परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता यानी कि पूरी बाह का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर एवं अपनी वेशभूषा में बड़ा बटन, किसी भी प्रकार के ब्रोच, जड़ाऊ पिन या बेज या फूल आदि लगाकर आने की अनुमति नहीं होगी। परीक्षार्थी लाख या कांच की पत्ती चूड़ियों के अलावा किसी भी प्रकार के जेवरात यथा अन्य प्रकार की चूड़ियां, कान की बाली, अंगूठी, ब्रासलेट पहनकर भी नहीं आएंगे। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी भी प्रकार की घड़ी, सैंडल, मोजे, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा, ताबीज, cap, hat, scarf, stole, shawl, muffler पहनकर परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। यदि किसी वस्तु को पहनकर आने में या ड्रेस कोड में शामिल होने के संबंध में संदेह या विवाद हो तो इस संबंध में केंद्र पर परीक्षा से जुड़े हुए अधिकारी का निर्णय मान्य होगा। साथ ही मेरे गृह विभाग राजस्थान सरकार जयपुर द्वारा जारी परिपत्र क्रमांक पंजीकरण संख्या सत्ताईस चौदह गृह एक दो हज़ार आठ दिनांक चौदह बारह दो हज़ार उन्नीस के अनुसार सिख धर्म के अभ्यर्थियों को कड़ा, कृपाण एवं पगड़ी आदि धार्मिक प्रतीकों को धारण कर परीक्षा में शामिल हेतु अनुमति दी जावे। इस धर्म के अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर एक घंटा तीस मिनट पूर्व उपस्थित होना होगा एवं यदि इस स्क्रीनिंग टेस्ट में दौरान किसी सिख अभ्यर्थी द्वारा उपरोक्त वर्णित प्रतीकों में कोई संदेहास्पद उपकरण सस्पेक्टेड डिवाइस ले जाना पाया जाए तो उसे परीक्षा हॉल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा और उक्त ड्रेस कोड में आने पर ही अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा नहीं दिया जाएगा।
साथियों मेरे, इसके अलावा परीक्षा आयोजन के बाद यथा समय बोर्ड द्वारा मास्टर प्रश्न पत्र एवं उसकी उत्तर कुंजी बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। परीक्षार्थियों से उत्तर कुंजी अपलोड होने के बाद बहत्तर घंटे की अवधि में प्रश्न पत्र या उत्तर कुंजी पर आपत्ति आमंत्रित की जाएंगी। प्रत्येक आपत्ति के लिए अब परीक्षार्थियों को निर्धारित सिर्फ सौ रुपये निर्धारित प्रक्रिया से जमा कराना होगा, अन्यथा आपत्ति रजिस्टर नहीं होगी। परीक्षा केंद्र के संबंध में किसी भी प्रकार की कठिनाई की स्थिति में परीक्षार्थी द्वारा उस केंद्र के जिले से संबंधित परीक्षा समन्वयक एवं जिला नियंत्रण कक्ष, जिनके दूरभाष नंबर बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध होंगे, से संपर्क किया जा सकता है। साथियों, भ्रामक प्रचारों से बचें, किसी भी प्रकार के प्रचार पर विश्वास न करें। बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in पर प्रकाशित विज्ञप्ति का ही अवलोकन करते रहें और इसी पर जानकारी हासिल करते रहें। साथियों, नवीनतम एवं आत्म सूचनाओं की जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट है www.rsmssb.rajasthan.gov.in का ही नियमित रूप से अवलोकन करें। तो साथियों, पाँच हज़ार पाँच सौ छियालीस पदों के लिए होने वाली भर्ती परीक्षा 25 सितंबर 2022 को आयोजित होगी। तो साथियों, बोर्ड के नियम और दिशा निर्देशों को अवश्य पढ़ें और वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मैं विवेक कुमार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं UV Competitions परिवार की तरफ से। मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ आपके और अपने YouTube चैनल UV Competitions पर। Thank you so much, धन्यवाद।